सबसे परे लगाएंगे I am I am को राइट करने के बाद हम लोग लगाएंगे feeling feeling वो आपका यूज करेंगे उसके बाद कोई adjective इसका sense क्या होगा जैसे कि मुझे खुसी हो रही है या मुझे उसके लिए बुरा लग रहा है मुझे अच्छा लग रहा है तो ऐसे sentences बनाए पहला sentence लेते हैं मुझे खुसी हो रही है या मुझे खुसी हो रहा है इसके लिए बोलेंगे I am feeling happy I am feeling happy मिला देंगे तो I am feeling happy या I am feeling happy next sentence इसके लिए ग्रेमेंटिकली कर देखा जाएं फिलिंग में आएंजी नहीं लगता है ठीक है क्योंकि एसको ऐसे बोल सकते हैं I feel happy क्योंकि spoken में ऐसे sentence बोला जाता है I am feeling happy I am feeling sad इस तरीके से next sentence मुझे उसके लिए बुरा लग रहा है इसके लिए बोलेंगे I am feeling sorry for him I am feeling sorry for him या पर bad भी लगा सकते हैं I am feeling bad for him एक sentence आप लोगों के लिए मुझे अच्छा लग रहा है